ठीक है, अब मैं स्टार्ट कर रही हूँ आपकी बायोलॉजी की दूसरी ब्रांच जिसको कहा जाता है बोटनी, जिसको कहा जाता है बोटनी, बोटनी, ठीक है। बोटनी तीन क्लास में कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार क्लास में, ठीक है। कल और फिर संडे को तो मैं बीच में ये लूँगी, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे तक आपका बोटनी कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। बोटनी जिसको हिंदी में कहा जाता है वनस्पति विज्ञान, बोटनी को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो मैम वनस्पति विज्ञान कहा जाता है। हमारी जो बायोलॉजी होती है, बायोलॉजी की दो मेन ब्रांच होती हैं, एक होता है आ, सर आ, प्रशांत जी आपको एनिमल एनिमल क्लासिफिकेशन में समझ में आ जाएगा जो आपने डाउट पूछा है, ठीक है। वो आपको एनिमल क्लासिफिकेशन जब मैं करवाऊंगी तो आपको अपने आप ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। हो गया? मैंने आपको फिर बोल रही हूँ, मैं मुझसे रिक्वेस्ट मतलब आप आप मुझे चैप्टर का नाम मत बताइए, मेरे को जो पढ़ाना है मैं सिर्फ वही पढ़ाऊंगी, जो एग्जाम ओरिएंटेड है मैं सिर्फ वही पढ़ाऊंगी, क्लियर है? देखिए तो बोटनी साइंस की दो मेन ब्रांच होती हैं, कौन कौन सी? एक बोटनी और एक होता है जूलॉजी। जूलॉजी में मैंने आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ाया, सेल चैप्टर पढ़ाया। अब मुझे दो चार बात, दो चार चैप्टर और भी पढ़ाने हैं, वो मैं आपको अभी छोड़ दे रही हूँ, बाद में पढ़ा दूंगी, ठीक है। बोटनी, बोटनी में हमें, बोटनी का मतलब क्या होता है? तो बायोलॉजी की वो ब्रांच जिसमें हमें प्लांट्स के बारे में स्टडी करना होता है, बायोलॉजी की वो ब्रांच जिसमें हमें प्लांट्स के बारे में स्टडी करना होता है, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है botany. To study about plants is known as botany, ठीक है। वनस्पति विज्ञान विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हमें पेड़ पौधों के बारे में अध्ययन करना होता है। कैसे प्लांट की मॉर्फोलॉजी होती है, कैसे प्लांट के क्या-क्या कैरेक्टर हो सकते हैं, कैसे प्लांट में न्यूट्रिशन का प्रोसेस होता है, कैसे प्लांट में रेस्पिरेशन का प्रोसेस होता है, तो ये सारी प्लांट की जो बायोलॉजिकल रिएक्शंस हैं उनके बारे में स्टडी करना क्या कहलाता है? Botany. To study about plants is known as botany. पेड़ पौधों के बारे में अध्ययन करना वनस्पति विज्ञान कहलाता है। हो गया। तो दूसरा देखो, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि who is the father of botany, who is the father of botany, father of botany कौन है? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? वनस्पति विज्ञान के जनक के जनक, तो वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो उनका नाम है थियोफ्रेस्टिस। मैं मार्कर चेंज करके आती हूँ, वेट। ठीक है, तो देखिए फादर ऑफ बोटनी कौन है? तो फादर ऑफ बोटनी है थियोफ्रेस्टिस। थियोफ्रेस्टिस बहुत सारे एग्जाम में पूछा भी जाता है कि who is the father of botany, तो वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? तो थियोफ्रेस्टिस।
अब इनको फादर ऑफ Botny क्यों बोलते हैं मैम? थियोफ्रास्टस जी ने क्या काम किया Botny की ब्रांच में कि हम इनको फादर ऑफ Botny बोलते हैं? क्यों? क्योंकि थियोफ्रास्टस जी ने सबसे पहले प्लांट मॉर्फोलॉजी के बारे में स्टडी करवाई थी, प्लांट मॉर्फोलॉजी के बारे में बताया था। मॉर्फोलॉजी, प्लांट को बोलते हैं हिंदी में पादप, मॉर्फोलॉजी को बोलते हैं अकारिकी, अकारिकी। अब मैम मॉर्फोलॉजी टर्म का मतलब क्या होता है? तो प्लांट के केस में मॉर्फोलॉजी होता है और ह्यूमन या एनिमल के केस में फिजियोलॉजी टर्म यूज होता है। मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या होता है? मैंने आपको एक प्लांट दिखाया, मैंने कहा वो देखो एक आम का प्लांट है, इसकी मुझे मॉर्फोलॉजी बताओ। तो मॉर्फोलॉजी का मतलब होता है कि उस प्लांट को देखकर आपके मन में क्या-क्या उस प्लांट के पार्ट आपको विजिबल हो रहे हैं, उस प्लांट के क्या-क्या आउटर पार्ट आपको दिख रहे हैं। तो आप बोलोगे मैम उस प्लांट में, उस प्लांट में उस प्लांट की रूट्स होती हैं, उस प्लांट की, उस प्लांट में शूट वाला पार्ट है, उस प्लांट में रूट वाला पार्ट है, उस प्लांट में फ्लावर वाला पार्ट है, उस प्लांट में फ्रूट लगे हुए हैं, उसकी लीफ है। तो इतने सारे जो प्लांट के पार्ट होते हैं, इन प्लांट की, ठीक है, तो इतने सारे ये प्लांट के जो पार्ट हैं, प्लांट के आउटर पार्ट के बारे में स्टडी करने को क्या बोलते हैं? मॉर्फोलॉजी, ठीक है। और ह्यूमन के बात करें तो ह्यूमन में आता है फिजियोलॉजी, और प्लांट के केस में क्या बन जाता है वो मॉर्फोलॉजी। तो थियोफ्रास्टस जी ने क्या की, कितने प्लांट की मॉर्फोलॉजी की स्टडी की, तो 500 प्लांट के मॉर्फोलॉजी की स्टडी करके उनके साइंटिफिक नेम दिए और उसको किस बुक में लिखा, एक बुक लिख दी इन्होंने। इस बुक का नाम था the Historia of, the Historia of Plantarum, the Historia of Plantarum. और इस बुक के अंदर कितने प्लांट्स की स्टडी की, तो 500 प्लांट की, डिफरेंट काइंड्स ऑफ 500 प्लांट्स। किस बुक में? The Historia of Plantarum. क्या बताया कि कौन से प्लांट की क्या मॉर्फोलॉजी होगी, वो किस किंगडम में आएगा और उस प्लांट में कौन-कौन से उसके पार्ट हैं, उसके काम क्या हैं, तो उनको किस बुक में लिख दिया, the Historia of Plantarum. इतना बड़ा काम किया तो हम थियोफ्रास्टस जी को क्या बोलते हैं, father of Botany, father of Botany. तो पूछा जाए थियोफ्रास्टस जी ने किस पे काम किया, प्लांट की मॉर्फोलॉजी, पादप अकारिकी पे काम किया। उसके बाद आपसे पूछे कितने टाइप के प्लांट्स में, 500 प्लांट में। फिर पूछे किस बुक में लिखा, the Historia of Plantarum में लिखा। इसीलिए हमने इनको क्या बोल दिया, father of Botany, father of Botany का नाम दे दिया। हो गया। तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन क्लियर हो गया है। अब बात आती है कि मैम हमें Botny का सिलेबस क्या-क्या पढ़ना है, Botny में हमें पढ़ना क्या-क्या है, वनस्पति विज्ञान में कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं जो आपके कंपटीशन एग्जाम के लिए ज़्यादा वैल्यूबल हैं, कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने होते हैं। देखिए सबसे पहले चैप्टर का नाम है प्लांट हार्मोन। सबसे पहले चैप्टर का नाम है प्लांट हार्मोन। जैसे हमारे बॉडी में हार्मोन्स होते हैं वैसे प्लांट में भी हार्मोन होते हैं। सबसे पहला चैप्टर है प्लांट हार्मोन या पादप हार्मोन, ठीक है, ठीक है। देखिए तो पहला चैप्टर का नाम क्या हो गया, प्लांट हार्मोन। दूसरा यहाँ से चैप्टर का नाम है प्लांट मॉर्फोलॉजी। प्लांट मॉर्फोलॉजी, और मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या होता है, प्लांट के पार्ट के बारे में पढ़ना, पादप अकारिकी, पादप अकारिकी। अब इसके अंदर आपको कौन-कौन से पार्ट पढ़ने हैं, तो मैम इसके अंदर प्लांट के सारे पार्ट्स पढ़ने हैं। लाइक पहला पार्ट है रूट, जिसको बोलते हैं आप हिंदी में जड़। दूसरा है स्टेम, जिसको बोलते हैं हिंदी में तना। नेक्स्ट है लीफ, जिसको पत्ती बोलते हैं, ये भी पढ़ना है आपको, है ना, पत्ती बोलते हैं। <laughs> ठीक है। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है, तो उसके बाद आपको पढ़ना है फ्रूट वाला पार्ट, फ्लावर वाला पार्ट। फ्लावर को हिंदी में कहते हैं पुष्प, पुष्प। हिंदी मीडियम वाले ध्यान रखिए, थोड़े नाम बहुत अजीब है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट है फ्रूट। फ्रूट कैसे बनते हैं, कितने टाइप के होते हैं, इतने सारे पार्ट, ठीक है। उसके बाद आपको क्या पढ़ना है, तो उसके बाद आपको थर्ड पढ़ना है फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कितने टाइप की रिएक्शंस होती हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। वैसे मैं फोटोसिंथेसिस अलग से लिख रही हूँ, बट आप पढ़ोगे यहाँ पर लीफ वाले पार्ट में, क्योंकि प्लांट का फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है, लीफ में होता है। चार नंबर पे आपको पढ़ना है प्लांट रेस्पायरेशन। ये भी अलग से नहीं पढ़ाया जाएगा, ये तो आपको मैं बता रही हूँ कि आपके कंपटीशन एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, बट प्लांट फोटोसिंथेसिस और प्लांट रेस्पायरेशन है वो यहीं पे आ जाएगा, लीफ वाले पार्ट में आ जाएगा, यहीं पर सारा पढ़ाऊंगी मैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आपका यहाँ से क्या है, तो नेक्स्ट चैप्टर आपका यहाँ से बनता है प्लांट क्लासिफिकेशन। प्लांट का क्लासिफिकेशन कैसे होता है, पादप का वर्गीकरण। जैसे एनिमल का भी पढ़ाऊंगी मैं और पादप का भी पढ़ाऊंगी, पादप का वर्गीकरण कैसे होता है, ठीक है। और सबसे लास्ट में आता है प्लांट में कौन-कौन सी डिजीज होती हैं, प्लांट डिजीज, पादप रोग, पादप रोग, पादपों में भी बीमारियां होती हैं, पादपों में भी डिजीज होती हैं, वो पढ़ाऊंगी। इतने चैप्टर आपको पढ़ने हैं किसमें, तो बॉटनी में। इसके अलावा क्या होता है, तो इसके अलावा कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस हैं कुछ मिसलेनियस क्वेश्चंस हैं तो वो मैं आपको, और कुछ फैक्चुअल डेटा है तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगी। जैसे आता है ना कौन से पार्ट का, कौन से पार्ट का हम कौन सा पार्ट खाते हैं, कौन से प्लांट का कौन सा पार्ट खाते हैं। जैसे आपसे पूछे लौंग, लौंग प्लांट का कौन सा पार्ट खाते हैं हम, लौंग कौन सा पार्ट होता है, इलायची कौन सा पार्ट होता है, तो वो उसमें कुछ समझाने वाली बातें नहीं है, तो वो आप ऑटोमेटिकली अपने आप याद कर लेंगे। हाँ, उसका डेटा मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक है। उसके अलावा कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन है, सबसे बड़ा फ्लावर कौन सा, सबसे छोटा कौन सा, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, तो वो भी मैं आपको करवा दूंगी। हो गया। तो मेन आपके जो चैप्टर्स हैं वो यही हैं, बाकी छोटे मोटे जो चैप्टर हैं, हाँ प्लांट न्यूट्रिशन यहीं आ जाएगा, फोटोसिंथेसिस किसका, फोटोसिंथेसिस किसमें पढ़ेंगे, न्यूट्रिशन में ही पढ़ेंगे, वो यहीं आ जाएगा। क्लियर है? तो स्टार्ट की जाए आगे आज बॉटनी की पहली क्लास। तो बॉटनी की सबसे पहली क्लास में आपको मैं करवा देती हूँ आज प्लांट हार्मोन, प्लांट हार्मोन के बारे में स्टडी करवा देती हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहला चैप्टर मैं यहाँ पे स्टार्ट कर रही हूँ प्लांट हार्मोन के बारे में। बट एक बात याद रखना, एनटीपीसी, रेलवे, सीजीएल, सीपीओ में सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा हॉपकिंस बता चुकी हूँ मैं, ठीक है। तो उनमें जूलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, तो ज़्यादा आपका जूलॉजी पूछा जाता है। सबसे पहला मैंने चैप्टर का नाम लिखा है प्लांट हार्मोन, हिंदी में इसको कहा जाता है पादप हार्मोन। ध्यान से सुनने, बहुत ही सारे और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से। एक क्वेश्चन आता है कि प्लांट में कितने हार्मोन होते हैं। आपको एक बात याद रखनी है, प्लांट में अगर पूछे टोटल कितने हार्मोन हैं तो प्लांट में टोटल सेवन हार्मोन होते हैं। बट जो मेन हार्मोन होते हैं प्लांट के, जो होने ही होने चाहिए, तो वो कितने होते हैं? पांच। मैं आपके साथ के साथ पढ़ाऊंगी मैं आपको, बट पांच आपको डिटेल में पढ़ने हैं, दो तो बस नाम याद हो आपको वही बहुत है। क्लियर है? तो प्लांट में टोटल हार्मोन पूछा जाए कितने, तो आपको क्या बताना है, सेवन हार्मोन्स टोटल होते हैं, बट मेन कितने होते हैं, पांच। ओके, हम्म, तो सबसे पहला हार्मोन का नाम लिखती हूं मैं यहाँ पे, ऑक्सिन्स। पहले हार्मोन का, अच्छा इसको ऑक्सिन भी कह सकते हैं और ऑक्सिन्स भी कहते हैं, इसके आगे एस भी लगा हुआ होता है, कोई कंफ्यूज मत होना। हिंदी में इसको थोड़ा सा अलग लिखा जाता है, हिंदी में इसको ऑक्सीन लिखा जाता है, हिंदी में इसको ऑक्सीन बोल दिया जाता है। टोटल कितने, तो सेवन बता चुकी हूँ मैं। चलो मैं इसको रब करके एक नंबर से ही ऑक्सीन लिखना स्टार्ट कर देती हूँ। ये आपको याद रखना है कि टोटल सेवन है, बट मेन कितने होते हैं, पांच। एनवायरमेंट साइंस यहाँ नहीं पढ़ाई जाएगी, मनोज कुमार कुमावत नहीं, एनवायरमेंट साइंस नहीं पढ़ाई जाएगी। एनवायरमेंट साइंस आपको जीएस के बैच में पढ़ाई जाएगी, जहां पर आपको ज्योग्राफी वाले सर पढ़ाएंगे, अमन सर। वो ज्योग्राफी के पार्ट में आती है, यहाँ नहीं आती है, तो मैं बिल्कुल नहीं पढ़ाऊंगी एनवायरमेंट साइंस, ठीक है।
मैम मेरा एसएससी जीडी में आपके केमिस्ट्री की एक क्लास से लिटमस पेपर के दो क्वेश्चंस आए थे। अरे वाह प्रशांत, मोदी नगर। ओके प्रशांत, तो अगर आपको पढ़ा हुआ अगर आपको याद रहा और आपके क्वेश्चंस आए और आपने वो क्वेश्चंस कर दिए हैं, तो इससे अच्छी बात एक टीचर के लिए कुछ नहीं होती कि उस टीचर के पढ़ाए हुए से चैप्टर से क्वेश्चंस आ रहे हैं और उसके स्टूडेंट बना पा रहे हैं, ठीक है, तो इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। अच्छा, यूट्यूब पे आपने एक दिन क्लास ली थी, उसी से आए हैं। Okay, thank you so much Prashant. ऐसे ही आप पढ़ते रहिए, है ना, ऐसे ही आप क्वेश्चंस करते रहिए और सिलेक्शन लेते रहिए, यही हमारे लिए बहुत अच्छा है, यही हमारे लिए रिवॉर्ड है। देखो, तो सबसे पहला हार्मोन मैंने लिख दिया है ऑक्सिन। ऑक्सिन्स भी बोलते हैं और ऑक्सिन भी बोलते हैं, एक ही बात है। ऑक्सिन हिंदी में कहा जाता है ऑक्सिन। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि इस ऑक्सिन के बारे में सबसे पहले किसने बताया? इस ऑक्सिन के बारे में सबसे पहले किसने बताया? ऑक्सिन हार्मोन के बारे में सबसे पहले किसने बताया? देखिए, तो इस ऑक्सिन हार्मोन के बारे में, या हो सकता है कि इसकी खोज किसने की, इसकी डिस्कवरी किसने की, तो ऑक्सिन के बारे में बताने वाले साइंटिस्ट कौन थे? तो डार्विन नाम के साइंटिस्ट। सुना होगा आपने चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन एक थ्योरी दी थी ना डार्विन ने, इवोल्यूशन वाली, ठीक है। तो पूछा जाए एग्जाम में कि ऑक्सिन की खोज किसने की, तो आपने क्या बोल रहे हैं? किरण जी कह रहे हैं मैम आपकी तबीयत ठीक है? हाँ किरण जी मेरी तबीयत ठीक है, पानी मैंने पी लिया है। अच्छा, आपके दोनों क्वेश्चन सही थे, तो फिर बहुत ही बढ़िया बात है, अगर दोनों क्वेश्चन सही थे तो बहुत अच्छी बात है। देखिए, दूसरा क्वेश्चन आता है कि सबसे पहले इसका आइसोलेशन कहाँ से किया गया? आइसोलेशन को कहा जाता है कि इसका पृथक्करण किस कहाँ से किया गया, मतलब इसको आइसोलेट कहाँ से किया गया सबसे पहले। ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि ऑक्सिन हार्मोन का सबसे पहले आइसोलेशन कहाँ से किया गया, तो आपको इसका आंसर देना है ऑक्सिन हार्मोन का आइसोलेशन किया था, it is isolated from human urine, human urine, human urine, मानव के मूत्र से, मानव के मूत्र से सबसे पहले इस हार्मोन के बारे में पता लगाया गया। अब आप सोच रहे होंगे मैम आप बात तो कर रही हैं प्लांट की और आपने यहाँ पर ह्यूमन यूरिन क्यों लिख दिया, हमारे यूरिन में कैसे आ गया ऑक्सिन? तो मैं आपको एक बात बता देती हूँ कि हम लोग इनडायरेक्टली तो हम लोग प्लांट पे ही डिपेंडेंट है ना, हम प्लांट की ही सब्जी खाते हैं, जैसे वेजिटेबल आती हैं वो प्लांट से मिलती हैं, फ्रूट हैं तो फ्रूट भी कहाँ से मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं, कुछ कार्बोहाइड्रेट भी कहाँ से मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं। तो हमने खाते हैं, हम प्लांट की चीज़ें खाते हैं, जो प्लांट के अंदर प्लांट की सब्जियाँ, ग्रीन वेजिटेबल्स, प्लांट से लगने वाले सब्जी, फ्रूट सब तो खाते हैं हम। तो उसी के थ्रू हमारे बॉडी में क्या आ गया, ऑक्सीजन। और हमारे यूरिन में, यूरिन से इसका क्या हुआ, आइसोलेशन हुआ। सबसे पहले इसका आइसोलेशन कहाँ से हुआ पूछा जाए तो आपको बताना है इसका आइसोलेशन कहाँ से होता है, तो कहाँ से किया गया है, ह्यूमन के यूरिन से। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा अच्छा है, यहाँ से क्वेश्चन आता भी है। अब देखो आपसे पूछे इस ऑक्सिन का केमिकल नेम क्या होता है, इस ऑक्सिन का केमिकल नेम क्या होता है, रासायनिक नाम, ऑक्सिन का रासायनिक नाम क्या होता है, रासायनिक नाम क्या होता है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। तो इसका रासायनिक नाम होता है आई ए ए। अब इसकी फुल फॉर्म पूछेगा आपसे कि आई ए ए क्या होता है, तो इसका रासायनिक नाम होता है indole, indole three, indole three acetic acid, indole three acetic acid. और एसिटिक एसिड क्या होता है, C H three C O O H. पढ़ा चुकी हूँ मैं ये आपको केमिस्ट्री में, C H three C O O H, indole three acetic acid. पूछा जाए इसका, वैसे ऑक्सिन कुछ नहीं होता है, इसी को ही दूसरा नाम ऑक्सिन बोल दिया जाता है, ठीक है, ठीक है, आपको याद रखना है। तो ऑक्सिन का केमिकल नेम पूछा जाए तो आपको क्या बताना है, I A A, indole three acetic acid. हो गया। नेक्स्ट बात आती है कि इस ऑक्सिन का काम क्या होता है, इस ऑक्सिन का काम क्या होता है, तो आपको याद रखना है कि इस ऑक्सिन का काम क्या होता है, इस ऑक्सिन का फंक्शन क्या होता है। यहाँ पर लिख रही हूँ मैं, इसका काम क्या होता है, इसका फंक्शन क्या होता है। तो इसका काम क्या होता है, इस ऑक्सिन का काम होता है ग्रोथ करवाना, प्लांट की ग्रोथ करवाना, प्लांट के जो सेल्स हैं, टिश्यूज हैं, उनकी ग्रोथ करवाना, प्लांट की वृद्धि में सहायक हैं। तो इसको हम कहते हैं ग्रोथ हार्मोन। इस हार्मोन का नाम दूसरा क्या रख सकते हैं, इसका, इसका नाम रख सकते हैं हम ग्रोथ हार्मोन, और हिंदी में कहा जाता है वृद्धि हार्मोन। जैसे हमारे बॉडी में सेल्स टिश्यूज की ग्रोथ होती है, वैसे इसमें हमारे प्लांट में भी, प्लांट भी क्या है, लिविंग है, तो ठीक है, तो इसमें प्लांट भी लिविंग है, तो प्लांट की ग्रोथ कौन करवाता है, तो ऑक्सिन करवाते हैं। उसके अलावा इसका काम क्या होता है, ये सेल डिवीजन भी करवाता है, सेल डिवीजन करवाना, सेल डिवीजन। अब मैंने बोला है ग्रोथ, तो ग्रोथ कैसी होगी, जब सेल डिवीजन का प्रोसेस होगा, कोशिका विभाजन होगा, तो बहुत सारी सेल्स बनेंगी, और बहुत सारी सेल्स बनेंगी तो क्या होगा, उस पर्टिकुलर प्लांट के पार्ट की ग्रोथ होगी, ठीक है, तो पर्टिकुलर प्लांट की ग्रोथ होगी। अब आपसे पूछे कि ये ग्रोथ किस पार्ट की करवाता है, ये जो ऑक्सिन है वो किस पार्ट की ग्रोथ करवाता है, तो आपको बोलना है कि ये ओवरऑल पूरे प्लांट की ही ग्रोथ करवाता है, ओवरऑल होल प्लांट, ठीक है, सारे के सारे प्लांट की ही, ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ करवाता है, पूरे के पूरे प्लांट की ग्रोथ करवाता है। मान लीजिए एक बात, ये आपका प्लांट है, ये मान लो ऐसे करके आपका कोई प्लांट है, ऐसे करके आपका कोई प्लांट है, तो ये यहाँ पर रूट वाले पार्ट में भी होता है। पूछे ये कहाँ कहाँ से प्रोड्यूस्ड किया जाता है, चलो लिख ही देती हूँ मैं, कभी आप कंफ्यूज हो। प्रोड्यूस्ड बाय, इसका निर्माण प्लांट के किस पार्ट से होता है, तो दो जगह से होता है, एक यहाँ से एक यहाँ से। जो रूट में एपिकल बड होती हैं, जो रूट में एपिकल बड होती हैं, एपिकल बड को हिंदी में कहा जाता है शीर्ष कलिकाएं, शीर्ष कलिकाएं। और एपिकल बड क्या होती हैं, जो प्लांट के एकदम टॉप मस्ट, टॉप मोस्ट वाले पार्ट पे होती हैं, टॉप मोस्ट वाले पार्ट पे होती हैं, ठीक है। तो इसी को, इस वाले पार्ट को, इसको भी बोलेंगे एपिकल बड और इसको भी बोलेंगे एपिकल बड। तो ये प्लांट की रूट और टॉप मोस्ट पार्ट पे जो दोनों जगह एपिकल बड होती हैं, उन दोनों की ग्रोथ करवाता है। तो आपसे पूछे कि ऑक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन कहाँ से किया जाता है, तो आपको बोलना है रूट और टॉप मोस्ट पार्ट पे जो एपिकल बड होती हैं इनके द्वारा। और हिंदी मीडियम वाले बच्चे क्या बोलेंगे, जड़ों में और पादप की ऊपरी शाखाओं में जो सबसे ऊपर शाखाएं होती हैं उनके अंदर जो एपिकल बड होती हैं वो शीर्ष कलिकाएं होती हैं, उन दोनों के द्वारा ऑक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन किया जाता है। उन दोनों के, उन दोनों से, उन दोनों से क्या किया जाता है, तो उन दोनों से ऑक्सिन हार्मोन का प्रोडक्शन किया जाता है। बता देंगे आप कि ऑक्सिन हार्मोन की खोज किसने की, तो डार्विन ने की। सबसे पहले कहाँ से आइसोलेशन हुआ, तो ह्यूमन के यूरिन से इसका आइसोलेशन किया गया, क्योंकि ह्यूमन भी क्या खाते हैं, प्लांट के पार्ट खाते हैं। तो प्लांट में था तो प्लांट से कहाँ आ गया, ह्यूमन के अंदर आ गया। और इसका केमिकल नेम या इसका दूसरा नाम पूछे I A A A, I A A, और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, इंडोल थ्री एसिटिक एसिड। बता देंगे इसका काम क्या होता है, तो प्लांट की ग्रोथ करवाना, प्लांट छोटा बड़ा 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 बड़ा, प्लांट की ग्रोथ करवाना, तो इसको ग्रोथ हार्मोन बोलते हैं। फिर पूछे ग्रोथ कैसे करवाता है, तो ये सेल डिवीजन की प्रोसेस करवाता है। और सेल डिवीजन को हिंदी मीडियम वाले बच्चे क्या बोलेंगे, कोशिका विभाजन। अब ग्रोथ कैसे होगी, सेल से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से प्लांट के पार्ट बनते हैं, तो वैसे के वैसे प्लांट में पूरे के पूरे प्लांट की ग्रोथ करवाना। पूछे कैसी ग्रोथ, एक तो होती है रूट की ग्रोथ, एक होती है स्टेम की ग्रोथ, एक होती है लीफ की ग्रोथ, एक होती है फ्लावर की ग्रोथ। तो ये किस तरीके की ग्रोथ करवाता है, तो आपको बोलना है ये ओवरऑल प्लांट की ग्रोथ करवाता है, ये पूरे के पूरे पादप की ग्रोथ करवाता है। क्यों? क्योंकि ये प्लांट की रूट से भी निकलता है, रूट के अंदर एपिकल बड क्या होती है, आप सोच रहे होंगे एपिकल बड क्या होती है। एपिकल बड्स वो वाली बड जो सबसे एंड में आई है, वो बड जो सबसे एंड में आई है, तो उसके उसमें भी होता है, रूट वाली एपिकल बड में भी होता है, और जो ऊपर अपना सबसे टॉप मोस्ट पार्ट होता है जहां पर एपिकल बड होती है तो उसमें भी होता है। तो पूछे कहाँ से, तो रूट और टॉप मोस्ट की एपिकल बड में बनाया जाता है। ये क्वेश्चन याद रखना, एपिकल बड के द्वारा इसका प्रोडक्शन होता है। एपिकल बड क्या होती है, शीर्ष कलिकाएं, शीर्ष कलिकाएं, ठीक है, बता देंगे आप।
इतनी बातें किसके बारे में? ऑक्सिन हार्मोन के बारे में। तो पूछिए ग्रोथ हार्मोन कौन सा होता है, तो आपको क्या बोलना है? तो ग्रोथ हार्मोन कौन सा हो गया? ऑक्सिन। और ऑक्सिन की खोज किसने की? डार्विन ने। ठीक है, देखो अब आपको एक बात याद रखनी है कि जो हार्मोन्स होते हैं वो नेचुरली तो होते ही हैं हमारे प्लांट के अंदर, नेचुरल तरीके से तो इनका प्रोडक्शन होता ही होता है। इसके अलावा आर्टिफिशियल हार्मोन्स भी होते हैं। देखा होगा आपने फलों को पकाने के लिए आर्टिफिशियल हार्मोन्स का यूज होता है, है ना। और ऐसे ही आपने देखा होगा आ, कम टाइम में ज़्यादा फल पकाने के लिए प्लांट पर इंजेक्शन दिया जाता है ताकि ज़्यादा फूल बने और ज़्यादा फूल से ज़्यादा फल बन जाएं। तो हार्मोन सिंथेटिक भी होते हैं और नेचुरल भी होते हैं। तो अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कि नेचुरल ऑक्सिन के नाम बताओ। नेचुरल ऑक्सिन समझ में आ रहा है आप लोगों को? प्लीज कमेंट करके बताइए, समझ में आ रहा है ना? इतने में मैं पानी पीती हूँ, जल्दी बताइए, सब समझ में आ रहा है ना? फिर आगे क्लास कंटिन्यू करेंगे, जल्दी बताइए, सब समझ में आ रहा है? मनोज कुमार, या तो आप बुक पढ़ लो फिर, या फिर आप जो हम पढ़ा रहे हैं वो पढ़ लो। ठीक है, क्लियर हो रहा है? ठीक है, ओके। तो नेक्स्ट देखें फिर इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या पढ़ना है। देखिए नेक्स्ट आपसे पूछेगा कि प्राकृतिक ऑक्सिन के नाम बताइए। प्राकृतिक ऑक्सिन मतलब जो नेचुरल तरीके से प्लांट के अंदर जिनका प्रोडक्शन होता है। ओके, सबको समझ में आ रहा है? ठीक है, ओके, ठीक है। और इधर की साइड में लिखूंगी कुछ आर्टिफिशियल ऑक्सिन जो बाहर से दिए जाते हैं प्लांट को, जिन प्लांट की ग्रोथ नहीं हो पाती है उनको। ठीक है, तो आर्टिफिशियल ऑक्सिन, कृत्रिम ऑक्सिन, दो दो नाम याद रख लो, ज्यादा नहीं तो। कृत्रिम ऑक्सिन, ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ये भी आपको याद रखने हैं। नेचुरल ऑक्सिन कौन से हैं और आर्टिफिशियल कौन से हैं। नेचुरल का पहला एग्जाम्पल है indole, indole three acetic acid, indole three acetic acid. जो हिंदी मीडियम से बच्चे वो ध्यान रखिए, सेम नाम हिंदी में होता है, बस हिंदी में हो जाएगा एसिटिक अम्ल, इंडोल थ्री एसिटिक अम्ल।
ठीक है। तो पहला नेचुरल ऑक्सिन कौन सा हो गया? इंडोल थ्री एसिटिक एसिड। दूसरा यहाँ पर होता है indole, indole, indole butyric acid, indole butyric acid, ये भी नेचुरल होता है, ठीक है, ये भी नेचुरल होता है। अच्छा, प्रिया जी को सही से समझ में आ रहा है, सुपर से भी ऊपर समझ में, अच्छा ठीक है, ओके। हम्म, अब आर्टिफिशियल कौन-कौन से होते हैं? देखो आर्टिफिशियल में पहला है नेफ्थलीन एसिटिक एसिड। देखो इसका शॉर्ट फॉर्म क्या बताया था मैंने, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है, इनको शॉर्ट फॉर्म से भी पूछे जाते हैं कभी-कभी, इसको बोलते हैं आई ए ए, ठीक है, और इसको कहा जाता है आई बी ए। इनकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है कभी-कभी, याद रखना है, ठीक है। और इधर की साइड कौन सा होता है, तो इधर की साइड होता है naphthalene, naphthalene acetic acid, naphthalene acetic acid. Same नाम हिंदी में लिख देती हूं मैं, नेफ्थलीन एसिटिक अम्ल, नेफ्थलीन एसिटिक अम्ल, और इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है N A A, N A A. ये आर्टिफिशियल होते हैं, किसी प्लांट में ग्रोथ नहीं हो पाई, किसी भी प्लांट के ग्रोथ नहीं हो पाई, किसी प्लांट के लीफ झड़ रही हैं तो लीफ की ग्रोथ नहीं हो पाई, तो उसकी ग्रोथ करवाने के लिए या आर्टिफिशियल इंजेक्शन दे दिए जाते हैं। या कोई प्लांट की हाइट कम रह गई या फिर कोई प्लांट की ग्रोथ ही नहीं हो पा रही है, वो मुरझा गया है, वो टूटने वाला है, वो मतलब ऐसे गिरने वाला है, तो उसको आर्टिफिशियल ऑक्सीजन के ऐसे इंजेक्शन दे दिए जाते हैं, ठीक है। तो naphthalene acetic acid N A A. दूसरा यहाँ पे होता है two four D, two four D. इसकी फुल फॉर्म क्या होता है, तो देखो टू फोर तो सेम होता है, डी की फुल फॉर्म क्या होता है, dichloro, dichloro phenoxy, phenoxy acetic acid, phenoxy acetic acid. Same नाम हिंदी में होगा, डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक अम्ल हो जाएगा, बस ये एसिटिक अम्ल हो जाएगा। ये बता देंगे आप ऑक्सिन में कि नेचुरल ऑक्सिन तो प्लांट में किस फॉर्म में होते हैं, एक आई ए ए की फॉर्म में होता है, एक आई बी ए की फॉर्म में होता है। और आर्टिफिशियल पूछे तो एन ए ए और दूसरा हो सकता है two four D, two four D. ये टू फोर डी तो एज ए पेस्टिसाइड भी यूज करते हैं, इंसेक्टिसाइड भी यूज करते हैं, ठीक है।
हो गया, बता देंगे। Thank you so much Tabrez Khan ji, thank you so much. ठीक है, तो नेक्स्ट ऑक्सिन, आपको कितने सारे पॉइंट याद रखने हैं ऑक्सिन से, मैं बता देती हूँ, ज़्यादा नहीं तो कौन कौन सा पॉइंट याद रखो। सबसे पहला, ऑक्सिन की खोज किसने की? तो ऑक्सिन की खोज चार्ल्स डार्विन ने या डार्विन ने की। इसको आइसोलेट कहाँ से, आइसोलेट से समझते हो, इसको अलग कहाँ से किया गया, किस चीज़ में था ये जहाँ से हमने इसको अलग किया, आइसोलेट किया? तो इसको ह्यूमन यूरिन से आइसोलेट किया गया था। उसके बाद पूछे कि जो ऑक्सिन है वो नेचुरल फॉर्म में, उसके नेचुरली केमिकल फॉर्म कौन सी में होता है, किस केमिकल फॉर्म में होता है? तो आपको बोलना है इंडोल थ्री एसिटिक एसिड की फॉर्म में होता है, या फिर ये ऑक्सिन इंडोल ब्यूटेरिक एसिड की फॉर्म में भी हो सकता है। काम क्या होता है? तो मैम आपने बताया है प्लांट की ओवरऑल ग्रोथ करवाना, जितने भी प्लांट के सारे के सारे पार्ट्स हैं उन सारे के सारे पार्ट्स की ग्रोथ करवाना। हो गया। अब, अब किसी दिन अगर आपके प्लांट में कोई ग्रोथ होने में कमी हो रही है, ग्रोथ नहीं हो पा रही है, तो आप आर्टिफिशियल इंजेक्शंस, मतलब कुछ भी खाद वाद के रूप में उसमें खाद देंगे, जैसे खाद होती है ना, समझते हैं ना, फर्टिलाइजर्स, या आप इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड जो बाहर से आप देंगे खाद, उसी खाद में प्लांट ग्रो करेगा, या पानी वानी में डालकर इनको दिया जाता है, है ना, या उनके जड़ों में डाल दिया जाता है, इसकी गोलियां आती हैं उसके ऊपर पानी डाल देते हैं तो वो घुल जाता है। तो प्लांट में क्या हो जाता है, तो वो आर्टिफिशियल किस फॉर्म में आते हैं, तो आपको क्या देना है। अच्छा ma'am two four D test series में आया था, ओके, कौन सी टेस्ट सीरीज में आया था, तो आपको बताना था ये two four D as a insecticide. Insecticide क्या होते हैं, इंसेक्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड इंसेक्ट को मारने वाले, कीटनाशक। दूसरा, इसको पेस्टिसाइड की यूज, पेस्टिसाइड के फॉर्म में भी यूज किया जाता है, और इसको एज ए फर्टिलाइजर भी यूज किया जाता है। फर्टिलाइजर होते हैं खाद या उर्वरक। जब प्लांट की ग्रोथ नहीं हो रही होती है तो क्या, तो ये दिए जाते हैं। और ये किसका ग्रुप होता है, तो ग्रोथ हार्मोन का और ऑक्सिन का ही ग्रुप होता है। मुझे लगता है सारे बच्चों को चीज़ क्लियर हो गई होगी, बता देंगे? ओके ठीक है, चलो अब पढ़ें दूसरा। तो पहला हार्मोन कौन सा हो गया मैम, ऑक्सिन या ऑक्सिन्स हो गया। इन केमिकल जो होते हैं ना, ये केमिकल, इनको मिलाकर ही बोल दिया जाता है हार्मोन। अच्छा देखो, हार्मोन का एक नाम और होता है, मैं आपको बता देती हूँ। जैसे मैंने बोला है plant hormone, plant hormone plant के पार्ट्स की ग्रोथ करवाने का काम करते हैं। कभी-कभी आप बुक्स में पढ़ोगे प्लांट रेगुलेटर भी बोलते हैं इनको। तो कभी आप सोचेंगे मैम ने तो प्लांट हार्मोन पढ़ाए थे, मैम ने प्लांट रेगुलेटर पढ़ाए ही नहीं। तो प्लांट जो हार्मोन्स होते हैं इनको रेगुलेटर भी कहा जाता है। कब? तो प्लांट के केस में कहा जाता है। तो आपको याद रखना है जो हार्मोन्स होते हैं उनको रेगुलेटर्स भी कहा जाता है, और हिंदी में क्या बोलेंगे, इनको नियंत्रक भी कहा जाता है।
ठीक है, तो कभी कभी पूछ ले कि ऑक्सिन रेगुलेटर कहाँ होता है, तो आप समझोगे अरे रेगुलेटर तो मैम ने पढ़ाया ही नहीं कुछ, रेगुलेटर नाम के तो कोई चीज़ ही नहीं होती है। ठीक है, तो आपको बताना है कि ऑक्सिन प्लांट हार्मोन होते हैं, उसी को ही ऑक्सिन क्या कहा जाता है, उसको रेगुलेटर भी कहा जाता है। अच्छा, एनटीपीसी के टेस्ट में आया था, ओके, तो आपने फिर सही कर देना, और नहीं किया तो आज पढ़ लिया आपने तो आगे के लिए उसको याद कर लीजिए। दूसरा हार्मोन लिखूंगा मैं यहाँ पे, चलिए दूसरे हार्मोन का नाम या दूसरे रेगुलेटर का नाम लिखते हैं। उसका नाम क्या होता है, तो दूसरे हार्मोन का नाम होता है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन। बारिश आ रही है बाहर? अच्छा, आपके यहाँ भी बारिश हो रही है क्या? दिल्ली में तो बारिश हो रही है अभी, बादल गरज रहे हैं। जिब्रेलिन, देखिए जिब्रेलिन सबसे पहला आता है कि जिब्रेलिन की खोज किसने की थी, तो आपको लिखना है इसकी खोज किसने की थी, तो इसकी खोज एक जापानीज साइंटिस्ट साइंटिस्ट हैं जिनका नाम है कूनुसोवा। कूनुसोवा, कूनुसोवा नाम के साइंटिस्ट ने खोज की। किसकी? जिब्रेलिन की। ओके, तो ये जिब्रेलिन क्या होता है, ये बहुत सारे हार्मोन का या बहुत सारे केमिकल का एक ग्रुप होता है। जैसे इसके कंपाउंड होते हैं बहुत सारे, याद रखना आपको, इसके बहुत सारे कंपाउंड होते हैं इस हार्मोन के, यौगिक होते हैं इसके। आप पढ़ोगे बुक्स में, जो लोग बायोटेक वगैरह करते हैं वो लोग पढ़ते हैं, इसके ऐसे कंपाउंड होते हैं G A one, G A two, four, three. But एक क्वेश्चन आता है कि जो मेन कंपाउंड होता है जिसको हम जिब्रेलिन नाम देते हैं वो कौन सा होता है, तो हमें जो पढ़ना होता है वो हम पढ़ते हैं जी ए थ्री। हम कौन सा कंपाउंड पढ़ते हैं जिब्रेलिन का, तो हम जी ए थ्री पढ़ते हैं। तो आपको ये बात याद रखना है कि ये हॉर्मोन्स बहुत सारे टाइप के होते हैं, बट बट हाँ फाइनो साइक्लोन आया है, फाइनो साइक्लोन आ रखा है तीन दिन से इंडिया में, ठीक है। तो जिब्रेलिन, जिब्रेलिन की खोज किसने की? कूनुसोवा ने। और ये कंपाउंड का ग्रुप होता है, बहुत सारे आ, बहुत सारे केमिकल का ग्रुप है, जैसे G A one, G A two, three, four, five, six ऐसे होते हैं। जो मेन होता है वो कौन सा होता है? जी ए थ्री वाला होता है, ठीक है। अब इस हार्मोन का काम क्या होता है, तो इस हार्मोन का काम होता है, इसका फंक्शन अगर आपसे पूछे तो इसका फंक्शन होता है it increase height, it increase height of plant, it increase height of plant, height of plant, of plant. यह पादपों की लंबाई को बढ़ाता है। तो आपसे पूछे पादपों की लंबाई का, लंबाई को बढ़ाने वाला हार्मोन। आपने देखा होगा बहुत सारे प्लांट होते हैं जिनकी लंबाई छोटी रह जाती है, लंबाई को बढ़ाने वाला हार्मोन। तो फिर इनको आप जिब्रेलिन का इंजेक्शन देते हैं या जी ए थ्री का इंजेक्शन दिया जाता है, ठीक है।
दूसरा देखो, दूसरा इसका काम होता है, दूसरा आपको पॉइंट लिखना है, it increase, it increase width of plant, width of plant. यह पादपों की चौड़ाई बढ़ाने का भी काम करता है, यह पादपों की चौड़ाई बढ़ाने का भी काम करता है, चौड़ाई बढ़ाने का भी काम करता है, लंबाई और चौड़ाई दोनों का काम करता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। उसके अलावा देखो ये क्या काम करता है, it increase या it helps in development of, it helps in development of, it helps in development of, development of connective tissues, it helps in development of connective tissues. Hindi में देखिए, हिंदी मीडियम वाले बच्चे याद रखेंगे, इसका काम क्या होता है, यह संयोजी ऊतकों का विकास करवाता है, यह संयोजी ऊतकों का विकास करवाता है। मैम ये कनेक्टिव टिश्यू क्या होते हैं, ये तो हमने पहली बार नाम सुना है, तो ध्यान से सुनो यहाँ पर कनेक्टिव टिश्यूज क्या होते हैं, ठीक है। तो सुनिए कनेक्टिव टिश्यूज क्या होते हैं। देखो कनेक्टिव टिश्यू क्या होते हैं, प्लांट में दो टाइप के कनेक्टिव टिश्यू हो रहे हैं। पहले बस आपको याद रखना है कि ये किसके डेवलपमेंट में हेल्पफुल है, कनेक्टिव टिश्यूज। अब देखिए क्या होते हैं कनेक्टिव टिश्यू, मैंने यहाँ पे लिखा है। कनेक्टिव का मतलब होता है कनेक्ट करने वाले, प्लांट के पार्ट को आपस में कनेक्ट करने वाले टिश्यूज, जैसे रूट, शूट, स्टेम, फ्लावर, इनको आपस में कनेक्ट करने वाले, ठीक है। कितने होते हैं प्लांट में? दो होते हैं, दो। सबसे पहला है जाइलम। पहले कनेक्टिव टिश्यू का नाम होता है जाइलम। जैसे जाइलम और जैसे जल, ये किसका ट्रांसपोर्टेशन करता है? जल का। ऐसे ऐसे बहुत पतली पतली ऐसे डक्ट्स ही होती हैं, ऐसे नलियां होती हैं, उनको ही हम क्या कहते हैं? कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। याद रखना है आपको, ठीक है। जाइलम, अब जाइलम जल, जल एक बात बताओ, प्लांट पानी को कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं? तो मैम प्लांट रूट से पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। क्लियर है? तो इस, इसका काम क्या आता है, इसका काम क्या होता है, देखिए इसका काम होता है रूट से लेकर, रूट से वाटर को लेकर कहाँ तक ट्रांसपोर्ट करना, all parts of plant, all parts of plant. तो आपसे पूछे प्लांट में कितने टाइप के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, दो। पहला कनेक्टिव टिश्यू क्या होते हैं मैम? वो टिश्यूज, वो उत्तक जो प्लांट को आपस में, प्लांट के पार्ट्स को आपस में कनेक्ट करने का काम करते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं प्लांट में। तो पहला कौन सा? जाइलम। जैसे जाइलम जैसे जल। अब मुझे बताओ प्लांट जल, जल कहाँ से लेते हैं? तो जड़ों से लेते हैं। तो जड़ों से लेकर पानी को रूट, स्टेम, फ्लावर, रूट से लेकर स्टेम, शूट, फ्लावर, फ्रूट सब तक पानी पहुंचाने का काम कौन सी डक्ट या कौन से कनेक्टिव टिश्यू करते हैं? जाइलम। दूसरा कौन सा होता है? तो दूसरा होता है मैम फ्लोएम। फ्लोएम, फै से फ्लोएम, फै से फूड। और ये किसका ट्रांसपोर्टेशन करते हैं? फूड का। फूड बोले तो खाना। अब आप मुझे बताएंगे खाना कहाँ बनता है प्लांट के? तो प्लांट के, प्लांट में खाना कहाँ बनता है? तो प्लांट के लीफ वाले पार्ट में जहाँ फोटोसिंथेसिस होता है वहाँ खाना बनता है। और प्लांट में फोटोसिंथेसिस कहाँ होता है? तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं लीफ में होता है। तो इसीलिए खाना कहाँ बना? लीफ। तो ये क्या करते हैं? लीफ से भोजन को लेकर सारे के सारे रूट तक लाते हैं, लीफ से लेकर रूट तक खाने को लाते हैं। ये आपको याद रखने हैं। तो इन जाइलम और फ्लोएम की डेवलपमेंट कौन सा हार्मोन करवाता है? तो आपको आंसर क्या देना है? जिब्रेलिन हार्मोन क्या करता है? जाइलम और फ्लोएम या कनेक्टिव टिश्यूज को क्या देता है? ये कनेक्टिव टिश्यू को डेवलपमेंट करवाता है। ठीक है, तो सबसे पहला आपको क्या याद रखना था? देखो कि जिब्रेलिन क्या होते हैं, तो मैम बहुत सारे हार्मोन का एक ग्रुप होता है, उसमें से मेन जो होता है वो कौन सा होता है? जी ए थ्री होता है। इसका काम क्या होता है? प्लांट को हाइट देना और प्लांट को चौड़ाई देना, लंबाई और चौड़ाई दोनों करवाता है। देखिए ऑक्सिन, आप बोलेंगे मैम ऑक्सिन ने भी तो आपको आपने बताया ग्रोथ करवाता है, ऑक्सिन ओवरऑल पूरे प्लांट की ग्रोथ करवाता है, बट जिब्रेलिन क्या करता है? हाइट के साथ विड्थ भी देने का काम करता है, चौड़ाई भी देने, स्टेम वाले पार्ट की भी ग्रोथ करवाता है। ठीक है, मेनली ये कहाँ से प्रोड्यूस्ड किया जाता है? तो देखो it is produced by stem cells, produced by जो आपके तने वाले पार्ट होता है उससे ज़्यादा बनता है, तने वाले भाग से, स्टेम वाले पार्ट से, तने वाले भाग में ये ज़्यादा होता है। ठीक है, तने के कैम्बियम में ज़्यादा होता है, बता देंगे आप। और दूसरा काम क्या हो जाएगा इसका? जो हमारे कनेक्टिव टिश्यूज होते हैं उनका डेवलपमेंट करवाना। कनेक्टिव टिश्यूज कितने होते हैं? दो, जाइलम, फ्लोएम। जाइलम कहाँ से? रूट से सारे पार्ट के पास क्या लाते हैं? तो सारे के सारे पार्ट तक क्या लाएंगे? तो पानी। फ्लोएम फूड कहाँ से? लीफ से लेकर रूट तक। क्लियर है यहाँ तक? मुझे लगता है सब बच्चों को क्लियर हो गया होगा जिब्रेलिन के बारे में। नेक्स्ट पढ़ा जाए अब। समझ में आ रहा है तुम लोगों को? बारिश हो रही है, शायद अब नेटवर्क प्रॉब्लम भी हो सकती है। अगर बीच में ही क्लास रुक जाए तो आप समझ लेना कि बारिश की वजह से इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा वीक हो गया है। ठीक है, तो समझ जाना आप लोग।
कि बारिश की वजह से इंटरनेट कनेक्शन स्लो हो गया है तो उसकी वजह से क्लास रुक गई है। कभी कंफ्यूज मत होना कि मैम बीच में चली गई है, हो जाता है। अब इसमें तो मेरी भी गलती नहीं है। अगला लिखे, तीन नंबर पे लिखे, देखो Mahesh, thank you so much Mahesh. तीसरा देखिए, तीन नंबर पे हार्मोन आता है cytokinin hormone. Cytokinin hormone same नाम है इसका हिंदी में साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन हार्मोन। ठीक है, देखो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि इसकी खोज किसने की, इस हार्मोन की खोज किसने की, तो आपको बताना है इसकी खोज की थी मिलर ने, मिलर नाम के साइंटिस्ट ने। कब की ये तो नहीं पूछा जाता है, फिर भी लिख लो 1958 में की थी। ठीक है, हम्म, 1988, 1958 में। ठीक है, दूसरा देखो, आपसे पूछे ये फर्स्ट टाइम कहाँ से आइसोलेट किया गया था। ठीक है, आइसोलेट कहाँ से किया गया था, इसका आइसोलेशन कहाँ से किया गया था, सबसे पहली बार इसका पृथक्करण कहाँ से किया गया था, पृथक्करण कहाँ से किया गया था। तो एक प्लांट है, उस प्लांट का नाम लिखो, इस प्लांट का नाम होता है हेरिंग स्पर प्लांट। इस प्लांट का नाम है हेरिंग स्पर प्लांट। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अब हिंदी मीडियम वाले बच्चे सोचेंगे मैम हिंदी में नाम बताएँगी, तो बेटा इसका हिंदी में कोई नाम नहीं होता है, इसको हेरिंग स्पर प्लांट ही कहा जाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, एनडीएस सीडीएस के लायक क्वेश्चन है, ये पूछा भी जा सकता है। ठीक है, कि सबसे पहले साइटोकाइनिन हार्मोन को कहाँ से आइसोलेट किया गया, तो कहाँ से, हेरिंग स्पर प्लांट से आइसोलेट किया गया इसको। क्लियर है। अब देखो इसका काम क्या होता है, तो इसके दो काम होते हैं। देखो मेन इसके दो काम होते हैं, क्या क्या बोलूं मैं, इतना बता देंगे। तो देखिए इसका मेन काम क्या होता है, लिख देती हूँ मैं। ये साइटोकाइनिन के फंक्शंस क्या होते हैं।
इस हार्मोन को कहा जाता है, इस हार्मोन को कहा जाता है opponent of auxin hormone. It हो, इस हार्मोन को कहा जाता है ओपोनेंट ऑफ ऑक्सिन हार्मोन। इसका मतलब क्या हो गया, ओपोनेंट को बोलते हैं, हिंदी मीडियम वाले बच्चे ध्यान दें, विरोधाभास। विरोधाभास आपसे पूछेगा कि उस, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा। देखो ऑक्सिन ने क्या करवाया था, तो देखो ऑक्सिन ने क्या करवाया था, तो ऑक्सिन प्लांट की ग्रोथ करवा रहा था। ऑक्सिन क्या करवा रहा था, प्लांट की ग्रोथ करवा रहा था। अब ऐसा नहीं है ना कि मैम मान लो मैंने इस स्टूडियो में एक प्लांट लगाया और उस प्लांट में ऑक्सिन निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, निकल रहा है, ठीक है, ठीक है। तो आपने, मैंने स्टूडियो में एक प्लांट लगा लिया तो उसमें ऑक्सीजन इतना ज़्यादा।